आदाब, आप सभी लोगों का Straight Line में स्वागत है। जम्मू में आज कल रात से अभी इस समय जब मैं आपसे बात कर रहा हूं, लगभग 23 लोगों की जान Covid-19 के कारण गई है। मेरे साथ भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता और पूर्व Jammu Kashmir high court bar association के प्रधान Sr Adv Abhinav Sharma हैं। अभिनव जी, सबसे पहले आपको बधाई कि Covid-19 ने आपको भी आ घेरा था, आप भी कोविड पॉजिटिव हुए थे। पहले बताइए आपका स्वास्थ्य कैसा है?
देखिए जुनैद जी, मैं आज फिफ्टींथ डे है तो I am virtually out of this Covid nineteen. तो पंद्रह दिन के बाद मैंने आज फर्स्ट टाइम किसी से बात की है और आपके साथ ऑनलाइन भी हूँ। धन्यवाद।
अ, अभिनव जी, 23 लोगों की मौत हुई। कल भारतीय जनता पार्टी के दो दिन पहले भारतीय जनता पार्टी के नेताओं को बंगाल के ऊपर चिंतित होता हुआ भारतीय जनता पार्टी के यूटी कार्यालय के बाहर देखा गया, लेकिन और उसके बाद सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल के बाहर भी भारतीय जनता पार्टी के कुछ नेता नजर आए, लेकिन सीडी हॉस्पिटल के बाहर जब लोग सिलेंडर लेकर बाहर इंतजार कर रहे थे कि उनकी एडमिशन होगी तो वहां कोई नजर नहीं आया। गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज में 23 लोगों की मौत हुई है और इसको लेकर भाजपा हंगामा करेगी, लेफ्टिनेंट गवर्नर के संज्ञान में चीजें लाएंगी और उनको ये समझाने की कोशिश करेंगी कि आम लोगों की जान जा रही है और आप सफल नहीं हो पा रहे, ना तो इस इंफेक्शन को रोकने में, ना ही लोगों की जान बचाने में। क्या कहेंगे?
देखिए जुनैद जी, ऐसा है, बड़ा अनफॉर्चुनेट है और बड़ा दुखदाई है कि हम लोगों की जान अपने सामने जाते हुए देख रहे हैं और मतलब एडमिनिस्ट्रेशन पूरी तरह से हेल्पलेस नजर आ रही है। ये आपका ये कहना कि भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता कहीं नजर नहीं आ रहे, मैं इससे मुतफिक नहीं हूं। अगर आप रूरल एरिया में भी जाएं, अर्बन एरिया में भी जाएं, तो सिर्फ भारतीय जनता पार्टी के ही कार्यकर्ता हैं जो कोरोना वायरस में कोविड नाइनटीन फर्स्ट फेज में भी आपने देखे, जो अलग-अलग जगहों पे राशन दे रहे थे। और अब कोरोना सेकंड फेज में अगर आप देखें, वैक्सीनेशन ड्राइव हर एक community health centre, primary, primary health centre या सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल्स में भी भारतीय जनता पार्टी के आठ आठ दस दस कार्यकर्ता हर एक मंडल पे, हर एक ब्लॉक पे बैठे हुए हैं और लोगों की मदद कर रहे हैं। यहाँ तक आप जीएमसी, सीडी हॉस्पिटल या सुपर स्पेशलिटी की बात करें, हमारी पार्टी के प्रदेश या यूटी के अध्यक्ष रविंदर रैना जी दिन में एक एक बार जरूर जाते हैं, प्रिंसिपल से मिलते हैं, मेडिकल सुपरिंटेंडेंट से मिलते हैं और एडमिनिस्ट्रेटर से भी मिलते हैं। अब यहाँ तक बात रही एडमिनिस्ट्रेशन की कि कहाँ तक एडमिनिस्ट्रेशन सक्सेसफुल है लोगों को ऑक्सीजन प्रोवाइड करने में, वेंटिलेटर्स प्रोवाइड करने में या बेड्स प्रोवाइड करने में। इसमें मैं आपसे बिल्कुल एग्री करता हूं कि हंड्रेड परसेंट इसमें सक्सेस रेट नहीं है। मेरे मुताबिक जो मेरी असेसमेंट है या मेरी विजडम जो कह रही है, ये 50 परसेंट भी लोगों की रिक्वायरमेंट को हम केटर नहीं कर पा रहे। ये सब जानते हैं कि एडमिनिस्ट्रेशन जो है, तीन तीन tier there are three tier of administration. जैसे आप देखिए टॉप लेवल पे एडमिनिस्ट्रेटिव सेक्रेटरीज होते हैं जो सेक्रेटरीट में बैठते हैं, उनके नीचे हेड ऑफ द डिपार्टमेंट्स होते हैं, major head of the departments, जिनमें आप director social welfare, director rural health mission, director health services, और उसके नीचे होते हैं जैसे बीडीओज होते हैं, डिस्ट्रिक्ट सोशल वेलफेयर ऑफिसर्स होते हैं।
जी।
इनकी पब्लिक आउटरीच कम होती है। तो इनको चाहिए अब अपने सेक्रेटरीट से बाहर निकल के, अपने ऑफिस से बाहर निकल के। अब मैं देख रहा था आज न्यूज़पेपर में पढ़ रहा था डेली एक्सेल्सियर में कि एलजी साहब ने डायरेक्शंस इशू की हैं सीनियर डॉक्टर्स को कि वो राउंड लगाएं हॉस्पिटल्स का। क्या ये अभी जरूरत पड़ी? ये सीनियर डॉक्टर्स की खुद अपनी ड्यूटी नहीं बनती कि गरीब लोगों की भी मदद करें, गरीब लोगों का की भी ट्रीटमेंट करें, उनको भी बेड्स प्रोवाइड करें, उनको भी ऑक्सीजन प्रोवाइड करें, उनको भी वेंटिलेटर्स प्रोवाइड करें। ये देखिए, ये जो काम शायद आपको याद होगा, आपने पिछले साल भी मेरा इंटरव्यू किया था कोविड नाइनटीन पे ही। मैंने आपको कहा था जुनेद जी, एलजी साहब अच्छा काम रहे कर रहे हैं, लेकिन ये ओवरनाइट मेडिकल इंफ्रास्ट्रक्चर जो है ये अपग्रेड होने वाला नहीं है। आप आठ महीने दस महीने पहले मेरा इंटरव्यू निकाल के देख लीजिए, पल्लवी जी आपके साथ थी।
बिल्कुल आपने कहा था, बिल्कुल आपने कहा था,
मैंने कहा था कि ये पंद्रह बीस साल पहले एग्जिस्टिंग मेडिकल इंफ्रास्ट्रक्चर को अपग्रेड करने की जरूरत थी और नया इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट करने की जरूरत थी।
बिल्कुल
अब आप देखिए, मैं देख रहा था आज आर्मी वाले कोई फाइव हंड्रेड बेडेड हॉस्पिटल कहीं भगवती नगर बनाने की तैयारी में है।
जी जी।
आप देखिए आपके जम्मू सिटी में ये जो जेडीए की पार्किंग बनी है बस स्टैंड पे, थ्री टायर पार्किंग जो बनी है, ये आपके सिटी के बीच में है। यहाँ पे आप बेड्स लगा सकते हैं, यहाँ पे आप कोविड की ट्रीटमेंट कर सकते हैं, यहाँ पे टेम्पररी अरेंजमेंट्स कर सकते हैं। लेकिन बदकिस्मती से एडमिनिस्ट्रेशन को कौन बार बार, देखिए ये आप लोग हैं, मीडिया वाले हैं जो सड़कों पे आ रहे हैं, हॉस्पिटल्स में जा रहे हैं, पेशेंट्स के घर तक पहुंच रहे हैं और एडमिनिस्ट्रेशन को जागरूक कर रहे हैं, या भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता भी कर रहे हैं। मैं नहीं देख रहा किसी और पॉलिटिकल पार्टी के लोग सड़कों पे जा रहे हैं या हॉस्पिटल्स में जा रहे हैं, यहां भी जा रहे हैं या मीडिया पर्सन जा रहे हैं, हमारे जर्नलिस्ट जा रहे हैं या भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता जा रहे हैं।
यहां पर आपको रोककर अभिनव जी आपसे ये जानना चाहूंगा कि पिछली जब पहली वेव आई और आपको अच्छे से याद है सब बंद था, कंप्लीट लॉकडाउन था, प्रधानमंत्री ने लॉकडाउन का की अनाउंसमेंट की, लॉकडाउन हो गया। इस बार उन्होंने रख छोड़ा स्टेट गवर्नमेंट्स पर कि आप करिए।
क्या पिछली बार हेल्थ के जो हमारे सेक्रेटरी हैं अटल डुल्लू साहब, वो इतने कामयाब हुए थे कि अभी भी आपने उनको कंटिन्यू किया हुआ है? सुनने में ही आ रहा है कि चीफ सेक्रेटरी की दौड़ में जो लोग होते हैं वो अक्सर पूरी कोशिश करते हैं कि भाई मेरे दामन पर कोई दाग न लगे, मैं बिल्कुल साफ सुथरा रहूं, चाहे लोगों की जान जाए, चाहे जो मर्जी वो हो जाए, मेरे दामन पर कोई दाग लगना नहीं चाहिए। कुछ भी इनोवेटिव देखने को हमें नहीं मिल रहा। तो आपसे ये जानना चाहूंगा कि पिछली वेव में कि में हेल्थ विभाग के इन सारे ऑफिसर्स की असफलताओं को देखते हुए क्या इन्हें कंटिन्यू किया जाना चाहिए, और क्या वजह है कि लोकतांत्रिक ढांचे का एक सबसे इंपॉर्टेंट और इंटीग्रल कंपोनेंट होती हैं अलग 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 पार्टियां, भारतीय जनता पार्टी है, कांग्रेस है, नेशनल कॉन्फ्रेंस है, आप सभी पार्टियों का क्या वर्चस्व खत्म हो गया है कि सरकार आपकी बात सुन के राजी ही नहीं? आप लेकुनाज पॉइंट आउट करते हैं, आप कहते हैं जनाब इस अफसर को बदल दीजिए इसके, और आप ये भी बताते हैं कि जनाब आप आंकड़े देख लीजिए, एक महीने के अंदर अंदर आपके जम्मू में 200 से ज्यादा लोगों की जान चली गई, 500 से ज्यादा लोग जो हैं एक महीने के अंदर अंदर जो है वो Jammu Kashmir में मारे गए हैं, और आज के दिन भी 23 लोगों की जान अभी तक जा चुकी है, और we are not seeing heads rolling, we are not seeing any action against anyone. तो आप राजनीतिक दल हैं, आप इस वक्त सत्ता में हैं, केंद्र में, Jammu Kashmir में नहीं है, केंद्र में है, तो आप इतने असमर्थ हैं, असहाय हैं कि आपकी कोई सुनता ही नहीं।
देखिए जुनैद जी, ऐसा है, यहां तक रहा, आपने अटल डुल्लू साहब की बात की कि जो कमिश्नर सेक्रेटरी या प्रिंसिपल सेक्रेटरी या आप इनको financial commissioner health health and medical education भी कह सकते हैं।
financial commissioner,
जब गवर्नमेंट की अपनी ट्रांसफर पॉलिसी है कि minimum tenure against a particular post is two years, maximum tenure is three years, what interest a particular person has to has to stick against a particular post.
ji,
देखिए, ये सबको पता है कि जो जो एफर्ट्स आज से 10-12 महीने पहले करने चाहिए थे या आठ महीने पहले करने चाहिए थे, वो नहीं हुए। ऑक्सीजन प्लांट्स अब दिल्ली से आ रहे हैं, मशीनरी अब दिल्ली से आ रही है, जो पहले प्रीएम्प्ट करना चाहिए था वो नहीं किया गया। और हर दिन जब मीडिया या पॉलिटिकल पार्टीज के लोग, भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता या लीडर्स जो जो फीडबैक दे रहे हैं उस पर ये काम करना शुरू करते हैं। इसका साफ मतलब है कि अटल डुल्लू जो है कमिश्नर सेक्रेटरी या प्रिंसिपल सेक्रेटरी या financial commissioner health and medical education के, ये मेरी मेरी असेसमेंट के मुताबिक वो अपनी परफॉर्मेंस पे पूरे नहीं उतर रहे हैं। और ये एक बड़ा अपॉर्चुन टाइम है एलजी साहब को कि ये रिकंसीडर करें कि, कि कोई उनसे बेटर अगर ब्यूरोक्रेट है उनको यहां पोस्ट किया जाए जिसकी coordination different principals of medical colleges से हो।
हम्म।
अब मैं एक बात और आपके संज्ञान में लाना चाहता हूं। Principal medical college Jammu, principal medical college Srinagar.
administrators, medical superintendents and principal medical colleges of new established government medical colleges.
जी।
Junaid ji, ये एक पोस्ट है जो मेरिट के बेस पे फिल की जाती है। सीनियरिटी इज नो क्राइटेरिया, लेकिन हम वही भेड़ चाल पे चले चले जा रहे हैं। जो सीनियर मोस्ट है हम उसको टेम्परेरली प्रिंसिपल मेडिकल कॉलेज की चेयर में बिठा देते हैं। पिछले पिछले 25 साल से मैंने एक भी प्रिंसिपल परमानेंट नहीं देखा।
इंचार्ज बना के। ठीक।
उसको लुक आफ्टर या in addition to his own duties, वो प्रोफेसर भी है, वो एचओडी भी है, वो प्रिंसिपल मेडिकल कॉलेज भी है, लेकिन परमानेंट नहीं है।
ठीक।
जो आदमी सीनियरिटी पे बैठता है, मेरिट नहीं देखा जा सकता या देखा जाता, वो कैसे परफॉर्म करेगा प्रिंसिपल मेडिकल कॉलेज की चेयर पे बैठ के? आप भी देखते हैं, हम क्रिकेट देखते हैं, आप देखते हैं, ये कहीं का असूल नहीं है कि अगर मेरिट पे सिलेक्शन होनी चाहिए तो सीनियरिटी देखी जाएगी, मेरिट इग्नोर किया जाएगा। क्रिकेट देखते हैं हम, पुराने खिलाड़ियों की सीनियरिटी दरकिनार की जाती है, जो बेटर परफॉर्म करता है उसको टीम इलेवन में रखा जाता है, उसी को कैप्टन बनाया जाता है। जब आप देखते हैं कि कैप्टन हमने हमने सीनियर मोस्ट बनाना है, मेरिट नहीं देखना है, आप जनता की सेहत के साथ, उनकी जिंदगियों के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं।
अच्छा अभिनव जी, यहाँ पर आपसे ये बात भी जानना चाहूँगा कि अगर आप गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज की स्थिति देखें तो एक दो तस्वीरें नजर आती हैं, वो बिल्कुल समझ से परे हैं। एक तरफ आप कोविड वार्डों के अंदर जहाँ कोविड पॉजिटिव पेशेंट हैं, आप अटेंडेंटों को कहते हैं कि आप अंदर चले जाइए, मास्क पहनकर और ग्लव्स पहनकर आप अंदर अपने पेशेंट के साथ रह सकते हैं। हम समझ सकते हैं कि सरकार के पास नर्सेज नहीं है, उस कमी को पूरा करने के लिए किया जा रहा है। फिर जब उसी पेशेंट की डेथ होती है, और जब उस पेशेंट की डेथ होती है, उसका शव जो इंफेक्शन नहीं फैला सकता, जिससे इंफेक्शन की संभावना जीरो है, इसी परिवार को कहा जाता है कि अब आप शमशान घाट पीपीई किट पहनकर पहुंचिए और पीपीई किट में चार लोग आपके खड़े हो जाएँगे और इनका आप अंतिम संस्कार करेंगे या आप इनको दफन करेंगे। मुझे बताइए अभिनव जी, आप एक वरिष्ठ वकील हैं, एक लंबे समय तक आप बार के अध्यक्ष भी रहे हैं और इस समय भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता हैं, आप इस स्थिति को लेकर क्या कहेंगे कि जहाँ से इंफेक्शन फैल सकता है वहाँ आप कहते हैं मास्क पहनिए, और जहाँ इंफेक्शन फैलने की संभावना बिल्कुल ना के बराबर है वहाँ आप कहते हैं कि जनाब यहाँ मास्क की जरूरत भी है, यहाँ किट भी पहननी है, यहाँ सब कुछ करना है। क्या दर्शाता है ये?
देखिए जुनैद जी, आप अगर पीजीआई जाएँ या एम्स जाएँ, वहाँ पे आपको पोस्ट ग्रेजुएट या ग्रेजुएट नर्सेज मिलती हैं।
ठीक।
चार।
हमारे Jammu Kashmir में नर्सिंग के कॉलेजेस हैं, लेकिन अभी पिछले कुछ एक साल पहले बीएससी नर्सिंग का शायद कोर्स स्टार्ट हुआ है। यहाँ पे वही ancillary ancillary nursing medical institute था एक, यहाँ पे नर्सिस की ट्रेनिंग होती थी एक साल या डेढ़ साल या दो साल।
ठीक।
और मैं आपके संज्ञान में लाऊं, 2011 में यहाँ पे एक ए एन एएमटी स्कूल में प्रिंसिपल को अपॉइंट किया गया था look after for few days.
ठीक। ठीक।
तब एनसी कांग्रेस की गवर्नमेंट थी और वही प्रिंसिपल आज 10 साल से कंटिन्यू कर रही हैं।
ठीक ठीक ठीक।
जब उनको लगाया गया था वो एलिजिबल नहीं थी। एक इनएलिजिबल कैंडिडेट को आप प्रिंसिपल अपॉइंट करते हैं in order to look after.
ठीक।
Look after आपको पता है कि अगर जुनेद जी अपने ऑफिस में नहीं हैं, आप Abhinav Sharma जी को कह सकते हैं कि you look after for one day, two days और three days.
ठीक।
It's a question of one decade.
जी। हम्म।
दस साल से वो प्रिंसिपल लुक आफ्टर कर रहे हैं इनएलिजिबल कैंडिडेट्स। आप बताइए जनता की सेहत के साथ, शहरदारों की सेहत के साथ, उनकी जिंदगियों के साथ कैसे खिलवाड़ किया गया।
हम्म। ठीक।
ये, ये जो वर्किंग कल्चर था Jammu Kashmir का, अब लोग कह रहे हैं यूटी बढ़ने के बाद हमने क्या खोया क्या पाया।
ठीक।
मैं बार-बार कह रहा हूं ये इनिशियल जर्क्स हैं, लगेंगे।
हम्म।
हमने वर्किंग कल्चर कभी अडॉप्ट नहीं किया, इस वजह से Jammu Kashmir पीछे रहा है।
हम्म। ठीक। हम्म।
हमारे मंत्रियों ने जो भी यहां पे गवर्नमेंट रही पिछले सत्तर सालों से, उन्होंने अपने घर भरे, हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर की तरफ बिल्कुल नहीं देखा, अपने बच्चों को बाहर पढ़ने के लिए भेज दिया या बड़े-बड़े बिजनेस खोल दिए और Jammu Kashmir की गरीब जनता को चपड़ासी लगा दिया, किसी को एसपीओ लगा दिया, किसी को होमगार्ड लगा दिया, किसी को पीएचई पीडीडी में डेली वेजर लगा दिया, और वो 25-25 साल से सड़कों पे परमानेंस मांग रहे हैं।
हम्म। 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 हम्म।
ये वर्किंग कल्चर था Jammu Kashmir का।
हम्म।
इसकी वजह से यहाँ पे प्रोफेशनलिज्म नहीं है, यहाँ पे ग्रेजुएट या पोस्ट ग्रेजुएट नर्सेज नहीं है। वहां पे आप कैसे अटेंडेंट्स को गाइड करेंगे कि आपने अंदर कैसे जाना।
क्या अभिनव जी, क्या अभिनव जी, क्या अभिनव जी समय नहीं आया है कि अगर Jammu Kashmir की स-, और यहां तक भी शिकायतें सुनने को मिलती हैं कि आप हॉस्पिटल के अंदर जाते हैं तो नर्सेज को ये कहना कि जनाब मेरे पेशेंट को इंसुलिन का इंजेक्शन इस समय लगना था, आपने लगाया क्यों नहीं, वो आगे से झगड़ा करने और लड़ाई पर उतर आती हैं। तो क्या आपको नहीं लगता कि जिस आदमी को सेवा भाव नहीं है, जो सेवा नहीं करना चाहता है, आप उसको केरला से नर्स लाकर रिप्लेस करिए, पंजाब से नर्स लाकर रिप्लेस करिए। कब तक हम ये गले में घंटा बांध के रखेंगे कि जनाब हमको डोमिसाइल चाहिए, डोमिसाइल चाहिए, डोमिसाइल चाहिए? वो डोमिसाइल काम करे या ना करे, हमको डोमिसाइल चाहिए। क्या आप ये बात मानते हैं कि जो भारत भर में होता है कि अगर स्वास्थ्य की जहाँ तक सुविधाओं का ताल्लुक है या बाकी और सुविधाएँ हैं, इनको हमने बना रखा है कि यहाँ पर हमको नौकरी देनी है, लोगों को रोजी रोटी खिलानी है। तो आप रोजी रोटी खिलाते रहिए। आज आपका हाल ये है कि आपको कोविड कोविड पॉजिटिव पेशेंट के वार्ड में अटेंडेंट को रखना पड़ रहा है और शमशान घाट और कब्रिस्तान में आपको अटेंडेंट को पीपी किट पहनाना पड़ता है। क्या मानते हैं इस बात को? और आप भी इस चीज़ को पिछले सात साल में नहीं बदल पाए हैं। पाँच अगस्त से आज 2021 हो चुका है, आप भी डोमिसाइल के चक्कर में फंसे हैं, इस बात को मानते हैं?
देखिए जुनैद जी, ऐसा है, यहाँ पे लोग हवा के साथ चलते हैं, यहाँ पे हवा का रुख हो उसके साथ उसकी तरफ चलते हैं। मैं आपसे शुरू से कह रहा हूं, मैं बादर नहीं करता हूं कि लोग क्या कमेंट करते हैं मेरे इंटरव्यू के बाद।
हम्म।
मैं सच्चाई की बात करता हूं, Jammu Kashmir में वर्किंग कल्चर नहीं था।
ठीक।
मैं ये कह रहा हूं, आज से पहले भी लोग चिल्लाते रहे हैं कि मेडिकल कॉलेज या Jammu Kashmir के हॉस्पिटल्स में प्रॉपर केयर नहीं होती, मेडिकल इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है। लोग पीजीआई जाते थे, लोग डीएमसी जाते थे, लोग फोर्टिस जाते थे। ये अब जाना नहीं शुरू हुए।
जी।
एलजी साहब के रेजीम में या BJP की गवर्नमेंट के बाद जाना नहीं शुरू हुए।
हम्म।
यहाँ वर्किंग कल्चर नहीं था, हमने लोगों को एजुकेट नहीं किया।
हम्म। लेकिन अभिनव जी, पहले लोग सुनते तो थे किसी की, आप आज तो आपकी सुनता ही कोई नहीं।
मैं ये कह रहा हूं,
एलजी आपकी नहीं सुनता, सरकार आपकी नहीं सुनती, सेक्रेटरी आपको ठीक नहीं लगता, शहरदारान जम्मू आपको कह रहे हैं कि जनाब हेल्थ विभाग के जो ऑफिसर जिन जो लोगों को जिम्मेदारियाँ सौंपी गई हैं वो अपना काम ठीक तरीके से नहीं कर रहे, आपकी तो सुनी कोई नहीं रहा, फिर आप किस तरह से सत्ता में हैं?
मैं जुनेद जी, मैं जुनेद जी, मैं जुनेद जी आपको ये कह रहा हूं, बार बार रिपीट करता हूं कि चपड़ासी से लेके चीफ सेक्रेटरी तक सभी पब्लिक सर्वेंट्स हैं। पब्लिक मींस जनता, सर्वेंट मींस नौकर। जनता की सेवा करने के लिए हम पब्लिक सर्वेंट हैं और ये जो चेयर हमें मिलती है जनता की सेवा करने के लिए मिलती है।
ठीक,
लेकिन बदकिस्मती से जब तक हमें नौकरी नहीं मिलती, हम ये सोचते हैं कि हम नौकरी मिलेगी हम लोगों की सेवा करेंगे, लेकिन जैसे ही नौकरी मिलती है हम समझते हैं ये चेयर हमारी जद्दी जायदाद है।
ठीक,
हम लोगों की सर्विस भूल जाते हैं, अपनी सर्विस याद रखते हैं। ये वर्किंग कल्चर Jammu Kashmir में था, इसकी वजह से Jammu Kashmir की पब्लिक सफर कर रही है। किसी ने लोगों को एजुकेट नहीं किया।
हम्म,
समय आ गया है कि अब गाज गिरनी चाहिए ऊपर से लेके नीचे तक।
हम्म। तो लेकिन आपकी कोई सुनेगा नहीं तो गाज गिरेगी कैसे?
आज भी अगर डे बाय डे कुछ improvement step by step gradually अगर हो रही है तो ये भारतीय जनता पार्टी के लीडर्स, चाहे वो चिल्ला रहे हैं, चाहे वो एक कॉर्नर से दूसरे कॉर्नर पे जा रहे हैं, एलजी साहब के संज्ञान में ला रहे हैं, डॉक्टर जितेंद्र सिंह के संज्ञान में ला रहे हैं या अमित शाह जी के संज्ञान में ला रहे हैं, भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता ला रहे हैं, लीडर्स ला रहे हैं, चाहे इसमें जिस भी स्पीड से काम हो रहा है, लेकिन हो रहा है।
लेकिन अभिनव जी, अभिनव जी,
ये आज से 50 साल पहले, 40 साल पहले, 30 साल पहले हो जाना चाहिए था, जो बदकिस्मती से नहीं हुआ।
आ, मैं एग्री करता हूं, लेकिन अभिनव जी, आप कह रहे हैं कि आपको कोविड 19 के पॉजिटिव पेशेंट्स की परेशानी है, जो सीडी हॉस्पिटल में है, जो जीएमसी में जिनकी जान जा रही है, आपको उनकी परेशानी है। लेकिन आपका पूरा संगठन इस वक्त, इस समय माइनिंग माफिया को लेकर परेशान है। आपके संगठन के बड़े मंत्री इस वक्त डिनायल दिलाने के चक्कर में और अपनी छवि सुधारने के चक्कर में पड़े हुए हैं, जबकि इस समय हम सबका, आपका, मेरा, सबका जो है इस समय फोकस होना चाहिए था कि किस तरीके से जम्मू संभाग हो, कश्मीर संभाग हो, दोनों संभागों में लोगों की जान बचाई जा सके। क्या बताएँगे कि प्राथमिकताओं को लेकर भारतीय जनता पार्टी में इस तरह का कंफ्यूजन कभी नहीं होता था? आप वही पार्टी है ना जिस पार्टी, जो पार्टी जब विपक्ष में थी और अगर इस तरह के हालात जम्मू में होते, अभिनव जी अभी तक कम से कम, ज्यादा नहीं मैं कहता, लेकिन दस ऐसे अफसर हैं जिन अफसरों को या तो सस्पेंड कर दिया गया होता या उनका तबादला कर दिया गया होता अगर आप विपक्ष में होते। आप सरकार में हैं और आप कुछ भी नहीं कर पा रहे, आप बिल्कुल अपाहिज और अपंग क्यों नजर आ रहे हैं?
देखिए जुनैद जी, मैं आपको ग्रेडिंग में, जर्नलिज्म में, Jammu Kashmir में एक डिफरेंट पेडेस्टल पे रखता हूं। इसलिए मैं आप तवक्को रखता हूं और उम्मीद रखता हूं कि आपके जो क्वेश्चंस हैं, जो मेरे से प्रश्न हैं, उनका लेवल भी उसी लेवल का हो। देखिए, एक डिस्टिंक्शन ड्रा करने की जरूरत है। इसमें कोई शक नहीं सेंटर में सरकार भारतीय जनता पार्टी की, इसमें कोई शक नहीं जो यूटी होती है it is administered by central government through home ministry.
जी ठीक
लेकिन आप ये नहीं कह सकते कि Jammu Kashmir में भारतीय जनता पार्टी के एलजी हैं, ये नहीं कह सकते। उनकी एफिलिएशन हो सकती है किसी पॉलिटिकल पार्टी से, लेकिन वो कॉन्स्टिट्यूशनल हेड है, उनके कुछ एडवाइजर्स हैं, इलेक्टेड गवर्नमेंट नहीं है।
जी। ठीक।
हम जो कह सकते हैं फीडबैक दे सकते हैं, हम एलजी साहब को दे सकते हैं, हम दिल्ली में दे सकते हैं, हम दे रहे हैं, और जो कुछ भी हो रहा है हमारी फीडबैक पे हो रहा है।
जी जी। ठीक।
मैं जानता हूं आजकल लोग भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ बोल रहे हैं, उसके कुछ मोटे मोटे कारण हैं।
ठीक।
ये ऐसी त्रापदा है, कोई भी सरकार होती शायद विफल हो गई होती, लेकिन ये
हम्म। ये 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 अभिनव जी, आप ये मानेंगे कि अगर आज आप विपक्ष में होते तो हालात इतने भयंकर नहीं होते जितने भयंकर हैं?
मैं आपको ये कह रहा हूं, आप ये यकीन करिए, बेशक हम ना ओपोजिशन में है ना पावर में है, Jammu Kashmir में, में तो कोई इलेक्टेड गवर्नमेंट है नहीं, लेकिन मैं तब भी कह रहा हूं हमारे जो लीडर्स हैं, हमारे जो प्रदेश अध्यक्ष हैं रविंद्र रैना जी, या संगठन महामंत्री हैं अशोक कौल जी, हर दिन हमारी मीटिंग होती है, ऑनलाइन होती है, वर्चुअल मोड पे होती है, और कार्यकर्ताओं को, लीडर्स को कहा जाता है फील्ड पे जाइए, और अगर हम मीडिया में आए तो लोग कहते हैं ये अपनी पब्लिसिटी ले रहे हैं, मीडिया में नहीं आए कहते हैं काम नहीं कर रहे। अभी भी आप मेरे साथ चलिए, मैं गाड़ी स्टार्ट करता हूं, आप किसी बेल्ट पे चलिए, मैं मढ़ कॉन्स्टिट्यूएंसी की बात करता हूं, रातुर दमाना की बात करता हूं, नगरोटा की बात करता हूं, हर एक community health centre, primary health centre या सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल में आपको पांच पांच दस दस BJP के कार्यकर्ता मिलेंगे जो ब्लड अरेंज कर रहे हैं, जो वैक्सीनेशन करवा रहे हैं, जो लोगों को सिलेंडर्स प्रोवाइड कर रहे हैं और हॉस्पिटल्स में बेड, बेड्स भी दिलवा रहे हैं। मैं दिन के कम से कम चार फोन नारायणा में करता हूं, नारायणा में लोगों को जरूरत पड़ती है। अब सोर्सेज क्या हैं? बड़ी बदकिस्मती है कि लोगों को फोन करने पड़ते हैं, गरीब लोगों को, अमीर लोगों को जरूरत नहीं है। लेकिन जो भी कर रहे हैं भारतीय जनता पार्टी के लीडर्स फील्ड पे कार्यकर्ता काम कर रहे हैं। बाकी बाकी पॉलिटिकल पार्टीज के लीडर्स आपको मीडिया में सिर्फ बयानबाजी करते दिखेंगे और कुछ एनजीओज बड़ा अच्छा काम कर रही हैं, लेकिन कुछ एनजीओज के हेड भी शाम को पांच मिनट मीडिया पे आके अपनी बयानबाजी करते हैं, लेकिन फील्ड पे वो भी नहीं दिखते।
अंत में, अंत में ठीक, अंत में बिल्कुल आपसे एक तो सबसे पहले कि आप कोविड नाइनटीन के शिकार हुए और उससे आप बाहर निकल कर आए हैं, उसके लिए आपको बहुत बहुत बधाई। अंत में सिर्फ एक संक्षेप में आपसे अभिनव जी जानना चाहूंगा, Jammu Kashmir की सरकार और खासकर स्वास्थ्य विभाग का जो की जो कार्यशैली और कार्य प्रणाली है उस पर आप संक्षेप में क्या कहना चाहेंगे? और अगर इसी तरीके से सिलसिला चलता रहा तो भाजपा जम्मू के लोगों का, कश्मीर के लोगों का, उनका मनोबल बढ़ाने के लिए और इस त्रासदी से बाहर निकालने के लिए भाजपा के क्या करेगी, किस तरीके से करेगी?
मैं तो सबसे पहले आपके माध्यम से एलजी साहब को ये एक अपील करता हूं कि जितने भी मेडिकल कॉलेजेस के हेड्स हैं उनकी अपॉइंटमेंट रिकंसीडर की जाए, सीनियरिटी इग्नोर करके मेरिट देखा जाए, उनके एपीआर देखे जाएं, एसीआर देखे जाएं, उनकी परफॉर्मेंस देखी जाए, तो उनको डिफरेंट मेडिकल कॉलेजेस का हेड बनाया जाए।
ठीक,
दूसरा, कुछ कॉम्पिटेंट लोग जो रिटायर्ड प्रिंसिपल्स हैं, रिटायर्ड डायरेक्टर हेल्थ सर्विसेज हैं, उनकी फीडबैक ली जाए कि कौन से कॉम्पिटेंट डॉक्टर्स हैं जो वॉलंटरली काम करना चाहते हैं। जैसे आप देखते हैं गिने चुने इंस्पेक्टर्स वही बीस पच्चीस थानों के स्टेशन हाउस ऑफिसर्स बार बार डेप्यूट होते हैं, पोस्ट होते हैं।
ठीक,
ऐसा ही हाल मेडिकल एजुकेशन और हेल्थ में है। वही चेहरे दस बीस तीस चेहरे बार बार रोटेट होते हैं। इससे कुछ होने वाला नहीं है।
ठीक,
नए लोगों को, कॉम्पिटेंट लोगों को काम करने का मौका मिलना चाहिए। और यहां तक जुनैद जी आपने माइनिंग की बात कही, देखिए जब कोई एक लीडर किसी पॉलिटिकल पार्टी का भी होता है और साथ में वो अपने किसी बिजनेस एसोसिएशन का एक रिप्रेजेंटेटिव भी होता है, उसको बैलेंस करके चलना चाहिए आगे। आज मैंने इंटरव्यू देखा रंधावा जी का, उन्होंने कहा जी जो मैंने स्टेटमेंट दी थी वो as a president crusher unions के दी थी और मेरे कुछ इख्तलाफात थे उनके साथ जो डी डीएमओ है, डिस्ट्रिक्ट मिनरल ऑफिसर। मैं इस पे कोई बयानबाजी नहीं करूंगा, पार्टी का अंदरूनी मसला है, पार्टी इस पे इंक्वायरी कर रही है।
जी।
लेकिन यहां तक बात है माइनिंग की, 2012-13 में सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि ब्लॉक्स बनाए जाएं माइनर मिनरल्स के, लेकिन Jammu Kashmir के माइनिंग डिपार्टमेंट के ऑफिसर्स की फेलियर की वजह से ये Jammu Kashmir की जनता को नुकसान भरना पड़ रहा है, क्योंकि इन्होंने ब्लॉक्स नहीं बनाए पिछले 9 सालों से सुप्रीम कोर्ट की डायरेक्शन के बावजूद भी।
ठीक।
और जब हाई कोर्ट को पता लगा कि तवी ब्रिज के नीचे जो पिलर्स हैं उनके पास से भी माइनिंग होती है और ब्रिज वीक पड़ सकता है, कुछ मिसहैप हो सकता है, तो तब हाई कोर्ट ने तवी में माइनिंग में प्रोहिबिशन ऑर्डर पास किया।
ठीक।
लेकिन ये टोटल माइनिंग डिपार्टमेंट की फेलियर की वजह से आज ये सिचुएशन बनी है कि ट्रैक्टर ट्रॉलीज वाले भी परेशान हैं और गरीब जनता भी परेशान है।
ठीक। बहुत बहुत शुक्रिया अभिनव जी हमारे साथ जुड़ने के लिए। आपका स्वास्थ्य ठीक रहे, आप इसी तरीके से हमारे साथ बने रहें। दोबारा जुड़ने की आपसे कोशिश करेंगे, मगर उम्मीद और तवक्का अभिनव जी आपसे ये कि जिस तरीके से विपक्ष में भारतीय जनता पार्टी, पार्टी इन पावर को परेशान करती थी, दुखी करती थी और उसको आम लोगों की मजबूरियां और परेशानियां समझने पर मजबूर करती थी, वही आप पार्टी इन पावर यानी सत्ता में रहकर भी करेंगे। धन्यवाद बहुत बहुत।
मैं, मैं एक मिनट लूंगा, सिर्फ आपका एक मिनट लूंगा।
जी।
जुनैद जी, जब से मैं भारतीय जनता पार्टी में आया, यकीन करिए मैं अपने लीडर्स को कहता हूं कि आप एक दिन भी अपने कार्यकर्ता को चुप नहीं बैठने देते, कोई ना कोई काम लगा के रखते हैं।
ठीक।
लेकिन बदकिस्मती से ये कोरोना कोविड पॉजिटिव, इसमें बड़े-बड़े कंट्रीज आप देखिए, यूके के प्राइम मिनिस्टर ने हाथ खड़े कर दिए थे। जनता को भी चाहिए, क्योंकि जनता ने भी, भी एसओपी को फॉलो नहीं किया, कुछ एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से भी गलतियां रही होंगी, लेकिन हम लोगों ने भी एसओपी को फॉलो नहीं किया, जिसका खमियाजा हम भुगत रहे हैं।
हम्म।
लेकिन बार-बार मैं आपको रिपीट कर रहा हूं, मैं खुद इस बात का गवाह हूं कि भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता रात दिन लगे रहते हैं, लेकिन फिर भी ये बात सच है कि जिससे ज्यादा तवक्को होती है नाराज भी उसी, उसी से लोग होते हैं। तो भारतीय जनता पार्टी से डरने वाली नहीं, चार गुना ज्यादा काम करके जनता को बताएगी कि एक ही पॉलिटिकल पार्टी है जो जनता के हित में काम करती है और वो भारतीय जनता पार्टी।
धन्यवाद, धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए, बहुत बहुत शुक्रिया।